Hello friends, welcome to Abhi classes. मैं रंजीत कुमार आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। फिर से मैं आप लोग के लिए important question लेके आया हूं जो कि क्लास टेंथ का होगा। ये science के जो हो गए केमिस्ट्री, क्लियर, जो कि दो हज़ार उन्नीस में एग्जाम देने वाले हैं उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। और ये एक मार्क्स का होगा जो कि एक मार्क्स यहाँ से आपका कंफर्म है कि आपका टच कर जाएगा। जो कि पार्ट्स, ये मेरा पार्ट एट होगा क्योंकि इनके पहले सात पार्ट ऑलरेडी मैं अपलोड कर चुका हूँ। जिसने अगर नहीं देखा इस सारे पार्ट को, आप जाके पहले उस सारे पार्ट को देखें, उसके बाद इस इस वीडियो को देखें। तो यहाँ पे देख सकते हैं आठवां आठवां भी क्वेश्चन भी है, धातु एवं अधातु। जिसे कि यहाँ पे देख सकते हैं वैसा अधातु जो कमरे के ताप पे द्रव है, ये पहला क्वेश्चन है। तो आपको पता है ब्रोमीन ऐसा एक धातु है जो कि कमरे के ताप में क्या होता है, द्रव अवस्था में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन होता है वैसा धातु जो कठोरतम होता है। तो आपको पता है हीरा क्या है, ऐसा एक धातु है जो कि कठोरतम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं और आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन बोलता है वैसा धातु जिसे हथेली पर रखने पर पिघलने लगता है। आपको पता है कि गैलियम एक ऐसा धातु है जो कि हाथ पे रखिएगा तो वो क्या होगा, पिघलना स्टार्ट कर देगा। अगला क्वेश्चन है वैसा धातु जिसे आसानी से चाकू से काटा जा सकता है। वैसे एक क्वेश्चन पूछा यहाँ पे आप सोडियम भी होते हैं, पोटेशियम भी होता है और लिथियम भी होते हैं, जो कि आसानी से उसको काटा जा सकता है, चाकू से भी आप काट सकते हैं। जैसे कि आपको पता है क्या होता है, धातु जो होगी कठोर होती है, बट ये तीन अपवाद में है जो कि मतलब कि आसानी से चाकू से काटा जा सकता है। अगला क्वेश्चन आता है वैसा धातु जो आसानी से संचारित नहीं होता है तो वो कौन सा है, सोना है जो कि आसानी से संचारित नहीं होता है। अगला क्वेश्चन है कि वैसा धातु जो कमरे के ताप पे द्रव हो, तो आपको पता है कि कमरे के ताप पे द्रव में जो होता है वो पारा होता है। क्लियर। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला जो आठ नंबर का है, सेवन नंबर का क्वेश्चन है, कहता है वैसा धातु जो सबसे तन्नी होती है, तो कौन सा होती है सबसे तन्ने, सोने, क्योंकि आपको पता है सोना के एक ग्राम सोने से दो किलोमीटर वायर हम लोग खींच सकते हैं, मतलब काफी तन्ने होता है, बाल के इतना आप पतला तार खींच सकते हैं। अगला क्वेश्चन होता है वैसा धातु जो विद्युत का सबसे अच्छा चालक होता है, तो आपको पता है कि विद्युत का सबसे अच्छा चालक कौन सा होता है, चांदी होता है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो कि टेन टेन नंबर क्वेश्चन है, सॉरी नाइन नंबर क्वेश्चन, कि वैसा धातु जो उष्मा का कुचालक होता है, तो उष्मा का कुचालक कौन होता है, लेड होता है। इसलिए इसका यूज क्या क्या करा जाता है, हम लोग का बोल सकते हैं ट्रांसफार्मर वगैरह में यूज किया जाता है। क्लियर। जो लेड हमारा उष्मा का कुचालक होता है, इसमें उष्मा चालक नहीं करता है। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, टेन टेन नंबर क्वेश्चन देखा जाए, बोलता है सीसा एवं टीन के मिश्र धातु को क्या कहते हैं, तो आपको पता है सीसा और टीन के मिश्र धातु को हम लोग क्या कहते हैं, सोल्डर। अगला क्वेश्चन आता है तांबा एवं जस्ता के मिश्र धातु को क्या कहते हैं, तांबा और जस्ता के मिश्र धातु को हम लोग क्या कहते हैं, पीतल कहते हैं।
अगला देखिए यहाँ पे क्वेश्चन जो कि परिभाषा भी कभी कभी एक नंबर का कुछ पूछ दिया जाता है यहाँ से। तो जैसे कि यहाँ पे पूछा है निम्न की परिभाषा, जैसे सोनोरस। सोनोरस होता क्या है? देखिए जो धातुएं किसी कठोर सतह से टकराकर आवाज उत्पन्न करती है उन्हें क्या कहते हैं? धात्विक या सोनोरस कहते हैं। अगला क्वेश्चन आता है अमलगम। अमलगम क्या होता है? मिश्र धातु में जब एक धातु पारा हो तो उसे क्या कहते हैं? अमलगम कहते हैं। कोई भी एक मिश्र धातु है और उसमें एक पारा अगर मिला दिया गया तो वो क्या हो जाएगा? अमलगम कहलाएगा। अगला क्वेश्चन आता है एक्वारिजिया। एक्वारिजिया अगर तीन अनुपात एक में इसके सांद्र में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल तथा सांद्र नाइट्रिक अम्ल मिश्रण हो तो उसे एक्वारिजिया कहते हैं। और इसका यूज आपको पता है जो ज्वेलरी बनाने वाले होते हैं वो क्या करते हैं, उसको क्लियर मतलब साफ करने में यूज करते हैं। अगला क्वेश्चन आता है भर्जन। भर्जन होता है क्या? देखिए सल्फाइड अयस्क को वायु की उपस्थिति में अधिक ताप पर गर्म कर कर यह ऑक्साइड में परिवर्तित होने हो जा हो जाता है और यह प्रक्रिया भर्जन कहलाता है। देखिए भर्जन एक तरह का बोल सकते हैं क्या, मतलब कि किसी भी अशुद्धियों को हटाने के लिए यूज किया जाता है। तो ये हमारा सल्फर डाई अयस्क के उपस्थिति में किया जाता है। पहले उसको क्या करता है, ऑक्साइड में परिवर्तन करता है, उसके बाद उससे क्या करता है, धातु को अलग किया जाता है और गैंग को अलग किया जाता है। अगला क्वेश्चन आता है गैंग। गैंग होती क्या है? तो सबसे पहली बात है गैंग। तो गैंग क्या होता है? पृथ्वी से निकाल निकाले गए अयस्कों में मिट्टी, रेत आदि बहुत सी अशुद्धियां होती है जिन्हें गैंग कहते हैं। देखिए पृथ्वी से जो भी अयस्क निकालते हैं ना उसमें क्या होता है, जैसे कि उसमें बहुत सारे अशुद्धियां होती है, जो धातु है अगर उसमें बालू कंकड़ ये सब होता है, वो जो बालू सब कंकड़ होते हैं उसको हम लोग क्या कहते हैं, गैंग कहते हैं। अगला क्वेश्चन आता है कि ऐसे धातुओं के नाम लिखें जिनका गलनांक बहुत कम होता है। तो आपको पता है गैलियम और सीजियम ऐसा है कि बहुत बहुत इसका कम गलनांक होता है, अगर हाथ पे रखिएगा तो ये क्या होगा, पिघलने लगेगा, मतलब कम ताप पे भी ये पिघलना स्टार्ट कर देगा। अगला क्वेश्चन आता है शुद्ध सोना कितने कैरेट का होता है? अगर शुद्ध सोना बोला जाए तो ये कितने कैरेट का होता है, चौबीस कैरेट का होता है। अगला क्वेश्चन आता है पंद्रह नंबर, सबसे अधिक अभिक्रियाशील धातु कौन सी होती है? तो पोटेशियम होता है, लिथियम होता है और सोडियम होता है, जो कि सबसे अधिक अभिक्रियाशील धातु है। तो देख सकते हैं कि यहाँ पे हम लोग पंद्रह क्वेश्चन देखे इस चैप्टर से धातु और अधातु। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और आपको बहुत अच्छा इससे बेनिफिट हो रहा है इस वीडियो से तो दोस्तों तक भी शेयर करें। और जहाँ पे आप फेसबुक, व्हाट्सअप, जहाँ पे आप जो भी यूज़ करते हैं, जो भी आप सोशल मीडिया यूज़ करते हैं उस पर आप शेयर ज़रूर कर दें, ताकि हमें वो उससे मोटिवेट मिलती है और जितना से जितना आप जुड़ सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे टेंथ से रिलेटेड आपको सारे सॉल्यूशन मिल जाएंगे। और अगर जो न्यू है तो वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। प्रत्येक इंडिविजुअली बोल रहे हैं कि सबको ही हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए कि वीडियो आपको कैसा लगा। तो चलिए मिलते हैं हम अगले पार्ट्स में, आज यहीं पे विराम लेते हैं, बाय।